Students, how are you? Hope that you all are very fine. अब बच्चे हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। ऑलरेडी हमने क्वेश्चन नंबर नाइन तक कंप्लीट कर लिया। थर्ड टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है हमने, रेंज के क्वेश्चंस कर लिए, आफ्टर दैट क्वार्टाइल डेविएशंस के किए हैं, आफ्टर दैट थर्ड टॉपिक हमारा मीन डेविएशन स्टार्ट किया। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है बच्चे आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ। ये आपका अगर बी कॉम करते हो, बी ए करते हो, सभी क्लासेस में चलेगा। ये जो स्टैटिस्टिक्स होती है, इकोनॉमिक्स होती है, प्लस आपकी जी के का भी ये बहुत वाइटल पार्ट है जो इकोनॉमिक्स है, ठीक है जी। तो काइंडली आपने बहुत अच्छे से करना है, कुछ भी टफ नहीं है, जस्ट प्रैक्टिस मांगती है हर चीज़ याद रखना। Eleventh class T R and dispersion chapter है, टेंथ नंबर क्वेश्चन। देखिए बच्चे मीन डेविएशन के क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं सिक्स से लेकर, पर सिक्स टू ट्वेल्थ तक, टोटल छः से लेकर बारह तक मीन डेविएशन के क्वेश्चंस हैं। पर यहाँ पर क्वेश्चंस को ऐसा नहीं किया हुआ कि इंडिविजुअल के हैं, फिर डिस्क्रीट सीरीज के हैं, फिर कॉन्टिन्यूस के हैं, ठीक है, मिक्सअप करके किया हुआ है। देखिए पहले हम स्टार्टिंग से सिक्स्थ, फिर डिस्क्रीट सीरीज का किया है, सेवेंथ एंड एट्थ दोनों हमारे कॉन्टिन्यूस सीरीज के थे, और नाइन्थ हमारा फिर से इंडिविजुअल का था, टेंथ फिर से इंडिविजुअल सीरीज का। वेरी इजी वेरी सिंपल। पर क्यों दिए गए हैं नाइन्थ एंड टेंथ, दोनों में फ़र्क है, ठीक है जी। देखिए जो नाइन्थ क्वेश्चन है उसमें आइटम्स देखिए कितनी गिवन थी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल टेन आइटम्स थी नाइन्थ क्वेश्चन में। अब टेंथ में देखिए टोटल कितनी आइटम्स है बच्चे, नाइन। बस यहीं से पूरा डिफर कर जाए, मतलब डिफरेंशिएट हो गया पूरे का पूरा क्वेश्चन, जबकि दो, दोनों की गिवन क्या है, इंडिविजुअल सीरीज के हैं। देखिए क्या फ़र्क है दोनों में, ओड नंबर और इवन नंबर का, ठीक है जी। नाइन्थ में क्या था, टोटल आइटम्स कितनी थी, टेन, यानी कि एन इवन था, तो उस केस में कुछ अलग फॉर्मूला लगता है, इस केस में कुछ अलग। देखिए जो इवन वाला केस था हमारा, ठीक है जी, उसमें डबल वाला फॉर्मूला लगा लीजिए, ठीक है, थोड़ा टफ, टफ नहीं कहेंगे, हल्का सा उससे ज़्यादा हाई लेवल का चला जाता है। टेंथ में वेरी इजी वेरी सिंपल, कुछ नहीं करना, just N plus one upon two, बस वहीं से हमारा मीडियन आ जाएगा। क्योंकि यहाँ पर क्या है, मीन डेविएशन किससे कैलकुलेट करना है, फ्रॉम मीडियन से। यहाँ पर भी मीन डेविएशन मीडियन से ही करना था, पर number of items odd even का फर्क है दोनों में, ये ध्यान रखना, ठीक है जी। चलते हैं, करते हैं हम अपना tenth number question, very important very easy, और एट्टी नाइन्टी परसेंट चांसेस हैं क्वेश्चंस आने के एग्जाम में, ध्यान रखना। और बच्चा सेकंड बात, पूरे के पूरे क्वेश्चंस हमने प्लेलिस्ट बना दिया, उसमें सीक्वेंस वाइज मिलेंगे आपको सारे, फर्स्ट क्वेश्चन फिर सेकंड थर्ड फोर्थ, ठीक है जी। पूरे हम ट्राई करेंगे बच्चे जितने भी क्वेश्चन है अप टू I think so twenty five या ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, कंप्लीटली अपलोड करने की पूरी ट्राई करेंगे। पर आप बच्चों ने बच्चे रफ कॉपीज लेकर खूब प्रैक्टिस करनी है, इलस्ट्रेशंस भी करनी है, प्रैक्टिकल्स भी करने हैं। Theory is the most important part बच्चे, उसको बिल्कुल भी नहीं स्किप करना थ्योरी, क्योंकि थ्योरी हमें रिस्क कवर करवाती है। सपोज ऑफ that कोई ऐसा टिपिकल न्यूमेरिकल आ गया कि हम कर ही ना पाए वहाँ पे, है ना, या फिर निकालते निकालते कहीं वो थोड़ा सा लगे कि नहीं ये तो गलत जा रहा है कहीं पे, या कोई कैलकुलेशंस गलत हो जाए। सो बच्चे थ्योरी मस्ट है, चाहे वो आपका इकोनॉमिक्स है चाहे अकाउंट्स है। थ्योरी को आप बहुत अच्छे से पढ़ोगे, थॉरली पढ़ोगे, कंसेप्ट की क्लैरिटी आपकी थ्योरी से ही होगी। चलो चलते करते हैं बच्चे टेंथ नंबर क्वेश्चन, ठीक है जी, बातें बहुत होगी। चलिए देखिए कैसे है। नाइन स्टूडेंट्स, चलो हमें जरूरत ही नहीं कैलकुलेट करने की, ठीक है। Of a class of ten following marks calculate mean deviation from median. Total number of students कितने गिवन है, nine. Nine means to say that अपना क्या होगा जी, odd number. The given data series in a discrete in nature, discrete in nature, discrete in nature, चलो therefore to calculate median we first have to arrange the data in ascending order, ठीक है जी। This is done as follow. बच्चे ये ना डिस्क्रीट तो नहीं है ये, ठीक है जी स्टूडेंट्स। ये ना एक्चुअली जो सीरीज है बच्चे, कई बार ना वो क्या करता है, सीरियल नंबर लिख देता है। ये सीरियल नंबर से हमें थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाती है कि डबल सीरीज नज़र आ रही है तो मे बी डिस्क्रीट सीरीज होएगी, पर ऐसा नहीं होता। देखिए आप सोच के देखिए, अगर ये नंबर्स ना देते तो हमारे डाटे पे कोई इफेक्ट पड़ता? बिल्कुल भी ना पड़ता, क्योंकि ये तो हम भी लिख सकते थे। सो ये इंडिविजुअल सीरीज ही है, मेरे से गलती से लिखा गया था, ठीक है, मैंने करेक्ट कर दिया। इंडिविजुअल सीरीज है, ध्यान रखना। डिस्क्रीट सीरीज बच्चे कैसी होती है, यहाँ पर जो डाटा होता है ना बिल्कुल सीक्वेंस में नहीं होता ऐसे एक दो तीन चार, ये तो जस्ट काउंटिंग है, ठीक है, ध्यान रखना वो डिस्क्रीट सीरीज होती है। इंडिविजुअल और कॉन्टिन्यूस सीरीज अगर आपको चूज करनी आ गई ना, बाकी जितनी सीरीज होती है वो डिस्क्रीट होती है, बस ये लगा लेना आप। चलिए जी, ठीक है। The given data series is individual in nature, therefore to calculate median we first have to arrange the data in ascending order. This is done as follow. चलो हमने अरेंज कर दिया। अब एन क्या है जी हमारा, nine. Nine is a odd number. यहाँ से बच्चे हमें डायरेक्टली आइटम मिल रही है, हमें कुछ जरूरत ही नहीं। फिफ्थ आइटम देखिए कैसे मिल रही है, ये तो वैसे हमने फिफ्थ लिख दिया, पर हम अपना जो वे आउट है प्रॉपर प्रोसीजर है बच्चे, ठीक है जी, स्टैटिस्टिकल वे में वही लिखेंगे। मीडियन क्या होता है, size of N plus one upon twoth item, only twoth item भी लिखना है बच्चे। यहाँ पर ना थोड़ा थोड़ा छोड़ दिया मैंने यहाँ, size of N plus one, ठीक है, आइटम, क्योंकि हम ये वही वाली लेते हैं, फिफ्थ आइटम, फिफ्थ नहीं, फाइव नहीं लिखना, फिफ्थ, फिफ्थ आइटम, ऐसे लिखना आपने, ठीक है जी। यहाँ लिख दिया वैसे, पर थोड़ा सा यहाँ छोड़ रखा था, कोई बात नहीं, आपने ध्यान रखना, फिफ्थ आइटम लिखना, फाइव नहीं लिखना, नहीं तो हम समझेंगे कि हमारा मीडियन ही फाइव आ गया, जो, जो कि रॉन्ग है। हमने तो देखना कि कितने नंबर वाली आइटम उठानी है। Size of fifth item, size of आ गया, ठीक है, दस। Calculate the deviations of value from forty nine. Fifth item कहाँ एग्जिस्ट कर रही है? फोर्टी नाइन पे। It means हमारा मीडियन क्या है जी? फोर्टी नाइन। बस स्मॉल सा वेरी इजी सा क्वेश्चन है बच्चे, जल्दी से हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ऊपर आपने बच्चे यहाँ ना ये भी लिखना था, यहाँ पर ध्यान रखना, यहाँ आप लिखोगे calculate mean deviation from median, ध्यान रखना, ठीक है। ये लिखना ही लिखना हेडिंग, क्यों लिखना है? क्योंकि एक ही क्वेश्चन में कई बारी वो calculate mean deviation from median भी कह देता है, calculate mean deviation from mean भी बोल देता है। So this is the reason कि यहाँ लिख कर चलना आप। चलिए जी, फिर से अपने क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं अगेन से। मार्क्स गिवन है, ठीक है। देखिए अब हमने वो उतारा ही नहीं जो वन टू थ्री था, जरूरत ही नहीं, क्योंकि हमारी इंडिविजुअल सीरीज है, हमने उसको नेसेसिटी नहीं, हमने क्या करना वो यही इसी कारण तो हम कह रहे हैं कि वो इंडिविजुअल सीरीज है, ठीक है बच्चे, ध्यान रखना आपने। असेंडिंग में यहाँ अरेंज कर लिया, ये वेरी इजी सा है। मीडियन की वैल्यू भी बच्चे यहाँ पर लिखनी है, काफ़ी कुछ गायब कर दिया मैंने। एम यहाँ नहीं बच्चे, यहाँ पर लिखोगे, ठीक है। Median is equal to forty nine. बच्चे उससे ना चेक करने वाले को भी आसानी रहती है कि देखो कितने बढ़िया वे में, कहीं हमें वापस जा जाके चेक नहीं करनी पड़ती, अमाउंट यहीं रख दी बच्चे ने सारी अमाउंट्स, यहीं से हम डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है जी। एम फोर्टी नाइन, देखिए बच्चे फोर्टी नाइन जो है उसको ध्यान से यहाँ से आपने असेंडिंग अरेंज किया हुआ है, उसी में से ध्यान रखना इस बात को, इसको अब हम लेकर नहीं चलेंगे, ये हमारे लिए रॉ डाटा हो चुका, ये फिनिश्ड डाटा है, इसी को हम मानकर चलेंगे कि हमारा फाइनल डाटा, डाटा यही है। फोर्टी नाइन लेस करेंगे, चलो ये, ये छोड़ दीजिए, यहाँ से कर लेते हैं, ठीक है। ये ऑपोजिट होते हैं ना, यहाँ से forty nine minus forty one eight, forty nine minus forty one nine, ठीक है, जीरो फोर्टी फिफ्टी फोर, यहाँ से इग्नोर माइनस साइन। क्या आ गया जी हमारे पास? डेविएशंस फ्रॉम मीडियन है, समीशन ऑफ क्या आएगा जी, summation of deviations from median one one five. बस जी अगर हमारे पास वो आ चुका है समीशन, अब यहाँ पर हम सब्सिट्यूट कर देंगे वैल्यूज। फॉर्मूला आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, mean deviation from median, this is a formula, यहाँ पर पुटअप कर देंगे वैल्यू जी, ठीक है जी। Summation of deviations from median upon N one one five upon nine, हमारे पास मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन क्या आएगा जी, ट्वेल्व पॉइंट सेवन सेवन या फिर ट्वेल्व पॉइंट सेवन एट अप्रॉक्स में ऑलमोस्ट। बच्चे आपने वैसे क्या करना है, थोड़ा सा आपको एक एडवाइस देती हूँ, जब भी आप ऐसी कैलकुलेशन करते हो ना, इसको थ्री डिजिट्स तक कैलकुलेट करा करो हमेशा, ऑलवेज, चाहे मैथमेटिकल हो, ठीक है, मैथ्स है आपका, अकाउंट्स है, या फिर जो भी न्यूमेरिकल डाटा जहाँ पर भी जो भी सब्जेक्ट होता है, थ्री फिगर्स तक काउंट करने के बाद सपोज ऑफ that कुछ इस टाइप का आ गया, ठीक है जी, फिर ना ये बच्चे अच्छा लगता है कि टू प्लेसेस तक हमने राउंड ऑफ कर दिया। जैसे ये है सेवन है, यहाँ पर हम एट लिख सकते हैं, ठीक है, इसको रिमूव कर दो बस, इसके कारण हमने इसको प्लस कर दिया वन, अब हमारा answer twelve point seven eight आ जाएगा। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल आप अपना, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट सेवन सेवन ही रहने देना, पर जब आप कैलकुलेट करोगे चेक कर लेना कि तीन थ्री प्लेसेस तक कैलकुलेट करके फिर इसमें ऐड ऑन करके प्रॉपर आंसर इसी वे में लिखना, मतलब डेसिमल के बाद after decimal two digit places तक कैलकुलेट करना आंसर। बस जी, थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया बच्चे। क्वेश्चन नंबर टेंथ भी कंप्लीट होता है मीन डेविएशन का। Eleventh and twelfth only two questions रह गए बच्चे, खूब प्रैक्टिस करो क्योंकि नेक्स्ट आने वाला है स्टैंडर्ड डेविएशन। जब तक आप मीन डेविएशन में अच्छी तरह नहीं प्रैक्टिस करोगे स्टैंडर्ड डेविएशन बच्चे आपको बहुत टफ लगेगा। ठीक है, टू बी वेरी फ्रैंक, तो थोड़ी सी बच्चे प्लीज़ प्रैक्टिस कर लो रफ कॉपीज़ के ऊपर, कहीं से भी कोई भी बुक को उठाकर, टी आर जैन उठाओ या जो भी आपको एन सी आर टी की अच्छी लगती है कहीं से भी, बस जस्ट रफ कॉपी उठानी है, अपने आप ही कर करके देखने सम। ठीक है जी बच्चे, चलिए ख़त्म करते हैं अब अपनी वीडियो। और जी अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब करना। Thank you, have a nice day.